अस्सलाम वालेकुम friends, welcome to learn online. आज मैं नए लेसन के साथ हाजिर हूँ। मल्टीप्लिकेशन ऑफ fractions सीखेंगे हम। fractions को कैसे मल्टीप्लाई करते हैं। चलते हैं पहले एग्जांपल की तरफ। पहला है six upon three into four. अब देखें इसमें दो टर्म्स है, six upon three and into four. जो सेकंड टर्म है वो fractions में नहीं है। अगर इस तरह का कोई टर्म आ जाए तो mathematics में जो है उसके नीचे वन ऑलरेडी डिनोमिनेटर अंडरस्टूड होता है। कहीं भी अकेला डिजिट आपको मिल जाए, नंबर मिल जाए, उसके यहाँ नीचे डिनोमिनेटर मेंशन ना हो तो आप उसको वन जो है नीचे वो ऑलरेडी लिख लेंगे। तो अब ये हो गया सिंपल हमारे लिए। मल्टीप्लिकेशन में क्या करेंगे, fractions को न्यूमरेटर्स को न्यूमरेटर्स के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, मतलब कि न्यूमरेटर्स जो हैं वो ऊपर वाले होते हैं उनको आपस में मल्टीप्लाई करेंगे और नीचे डिनोमिनेटर्स को आपस में मल्टीप्लाई करेंगे। तो six time four are twenty four and one time three is three. हमारा आंसर है ट्वेंटी फोर अपान थ्री। अब कभी-कभी क्या होता है कि मल्टीप्लिकेशन नहीं होता, कहते हैं कि सिंप्लीफाई दी fractions. तो सिंप्लीफिकेशन में अगर ऐसा कोई प्रॉब्लम आपको मिल जाए और आंसर ट्वेंटी फोर अपान थ्री आ जाए जिसमें कि डिनोमिनेटर न्यूमरेटर को डिवाइड करता हो तो उसको आप सिंप्लीफाई करके लिख सकते हैं। Twenty four upon three, one times three is three and eight times three is twenty four. तो हमारा आंसर आ गया एट। इस तरीके से हम fractions की मल्टीप्लिकेशन को सॉल्व करेंगे। ये तो थी पहली कंडीशन। दूसरा एग्जांपल ले लेते हैं, वो है six upon three into four upon two. ये सिंपल है, डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर के साथ और ये न्यूमरेटर्स आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर क्या आ जाएगा, six into four is twenty four upon three into two is six. तो ये हमारा आंसर आ गया। या आप इसको सिंप्लीफाई भी कर सकते हैं, eight times four, sorry four times six is twenty four. तो हमारा आंसर आया फोर या ट्वेंटी फोर अपान सिक्स। चलते हैं तीसरे प्रॉब्लम की तरफ जिसमें मेंशन है कि Eight upon seven into one upon two. तो इसको हम सॉल्व करेंगे, न्यूमरेटर्स आपस में, डिनोमिनेटर्स आपस में। One times eight is eight, seven times two are fourteen. तो इसको भी आप देखेंगे दोनों पे टू डिवाइड कर रहे हैं ना दोनों को, न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर को, तो आप सिंप्लीफाई कर लें। Four times two are eight, seven times two are fourteen, four upon seven is our answer. एक और जो है एग्जांपल ले लेते हैं, उसमें जो है स्टूडेंट्स एक गलती कर लेते हैं ना, ये उठा लेते हैं four upon two into eight upon two. अब क्या करते हैं स्टूडेंट्स, पढ़ के आते हैं पीछे से, जैसे मैंने सब्ट्रैक्शन और एडिशन ऑफ मल्टीप्लिकेशन आपको बताया है, तो उसमें सेम डिनोमिनेटर्स वाले होते हैं, तो ऊपर में हम जो न्यूमरेटर हैं वो ऐड कर लेते हैं और नीचे वाले जो हैं वो सेम रख लेते हैं। फॉर एग्जांपल ये हम हमारा एडिशन में है तो हम नीचे दो रखेंगे और आठ और चार बारह करेंगे। तो लड़के क्या करते हैं, स्टूडेंट्स क्या करते हैं, डिनोमिनेटर मल्टीप्लिकेशन में भी सेम रख लेते हैं और ऊपर वाले न्यूमरेटर्स आपस में मल्टीप्लाई करके ऐसे रख लेते हैं। तो ये जो आपका आंसर होगा ये होगा टोटली रॉन्ग। हमें क्या करना है, हमें मल्टीप्लिकेशन में मैंने आपको पहले भी बताया है कि numerators will be multiplied with numerators and denominators will be multiplied with denominators. तो four times eight are thirty two upon two times two are four. तो हमारा आंसर जो है करेक्ट वो ये होगा। ये वाली गलती आप ना किया करें, कभी भी ऐसा नहीं करना कि आप जो हैं वो अपने डिनोमिनेटर्स कॉमन रख के और ऊपर वाले न्यूमरेटर्स मल्टीप्लाई रख के आप ऐसा आंसर निकाल लेंगे तो आप गलत हो जाएंगे। ठीक है, तो आपको ये बात समझ में आ गई होगी। मेरे साथ जो है वीडियो में साथ रहने का शुक्रिया। अगली वीडियो के लिए इंतज़ार करें, उसमें मैं लाऊंगा डिवीजन ऑफ fractions. तो ये आप तो सीख गए होंगे। एक और एग्जांपल मैं आपको ये बता दूं, इसमें वो भी प्रॉब्लम्स कभी-कभी आ जाते हैं ना, वो कैसे होते हैं, ऐसे होते हैं, two whole one upon two into three whole three upon टू। तो इसको आप कैसे सॉल्व करेंगे, ये मैंने पहले वीडियो में आपको बता दिया है कि मिक्स्ड को इम्प्रॉपर में कैसे जो है वो कन्वर्ट करते हैं। पहले हमको ये इम्प्रॉपर में दोनों कन्वर्ट करने हैं। तो डिनोमिनेटर को होल के साथ, डिनोमिनेटर को होल के साथ मल्टीप्लाई करेंगे, two times two are four and four में जो है उसकी प्रोडक्ट में वन न्यूमरेटर ऐड कर देंगे, five upon two into three two ज़ार six, six and three and nine upon two. तो हमारा आंसर होगा four times sorry five times nine are forty five and two two ज़ार फोर। तो हमारा आंसर हुआ फोर्टी फाइव अपान टू। इस तरह का प्रॉब्लम आ जाए तो आपने इस तरह से सॉल्व करना है। इसको और कन्वर्ट कर लेंगे हम किस में, इम्प्रॉपर में, क्योंकि प्रॉब्लम इम्प्रॉपर में सॉरी मिक्स्ड में है तो हम इसको मिक्स्ड में कन्वर्ट करेंगे। फोर्टी फाइव डिवाइडेड बाय टू करेंगे तो two times four are sorry two times two are four, तो बचेगा ज़ीरो। फाइव को नीचे लाएंगे, फाइव पे दो बार लगेगा तो हमारा रिमाइंडर बचेगा क्या, एक रिमाइंडर बचेगा ये वाला, ट्वेंटी टू होल आएगा। तो हम आंसर में क्या लिखेंगे, आंसर में लिखेंगे ट्वेंटी टू होल। ये जो डिवाइड कर रहा है वो हमारा है डिनोमिनेटर, और जो रिमाइंडर बचेगा वो हमारा बनेगा क्या, न्यूमरेटर। तमाम शुक्रिया, आपको मल्टीप्लिकेशन समझ में आ, आ गई होगी। इंशाल्लाह अगली वीडियो जो है उसमें हम आपको सब सॉरी डिवीजन सिखाएंगे, fractions की डिवीजन कैसे होती है। तमाम शुक्रिया।